नमस्कार आप सभी को। इन दिनों VMOU की तरफ से लगातार नई नई अपडेट और एक महत्वपूर्ण सूचनाएं आ रही है जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो एडमिशन ले चुके हैं उनके लिए भी, जो एडमिशन लेना चाह रहे हैं और स्पेशली जो गर्ल्स है या फिर फीमेल कैंडिडेट्स है, फीमेल स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। पूरी जानकारी हम यहाँ पर देखेंगे। बेसिकली यहाँ पर VMOU की तरफ से अभी जो महिलाएं विद्यार्थी जो रहेंगे उनको उनके लिए निःशुल्क शिक्षा रहेगी। उस पर मैंने वीडियो शेयर किया है, अगर आपने नहीं देखा है किस तरह से आपको जो है फीस का पुनर्भरण होगा, पूरी प्रक्रिया आप वहाँ से जान सकते हैं। लिंक गिवन है, आज ही वीडियो पोस्ट किया हुआ है, देख लीजिएगा। अभी हम यहाँ पर बात करते हैं कि जून 2022 का जो टाइम टेबल जारी हो चुका है, इसमें क्या पैटर्न रहने वाला है, आपके एग्जाम आपकी शुरू होने वाली है और अभी जो है इसके डिफ़ॉल्ट फॉर्म शुरू नहीं हुए हैं। और डिफ़ॉल्ट फॉर्म की अगर हम बात करें, वो फॉर्म भरेंगे जो कि मान लो इस जो भी रिज़ल्ट आ रहे हैं दिसंबर 2021 में कोई पेपर पास नहीं कर पाते हैं तो वो इस परीक्षा में बैठ सकते हैं डिफ़ॉल्ट फॉर्म के माध्यम से, या फिर उन्होंने पहले कोई फॉर्म नहीं भरा है और अभी उनका पेपर क्लियर नहीं है तो वो डिफ़ॉल्ट फॉर्म भर के जो है इस एग्ज़ाम में बैठ पाएंगे। साथ ही साथ अब मान लो जब आपने एडमिशन लिया था तब आप किसी और सिटी में रह रहे थे, अभी किसी और सिटी में हो तो आप अपना एग्ज़ाम सिटी भी चेंज कर पाएंगे। तो लगभग डिफ़ॉल्ट फॉर्म के साथ ही एग्ज़ाम सिटी चेंज करने का भी ऑप्शन आता है, तो अभी आप कर पाएंगे। एक चीज़ ये रही। और एग्ज़ाम सिटी चेंज करने का कोई शुल्क नहीं रहता है और डिफ़ॉल्ट फॉर्म भरने का शुल्क रहता है, I think एक सब्जेक्ट का दो सौ रुपये समथिंग। और अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं पैटर्न क्या रहेगा। और एक और चीज़, जनवरी 2022 में जिन्होंने एडमिशन लिया है आ, उनके लिए क्या नई अपडेट है, तो वो काफ़ी ऐसे कैंडिडेट हैं जो कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये उनके लिए टाइम टेबल है। हालांकि जैसे कि जो जनवरी में एडमिशन लेते हैं उनका उसी साल एग्ज़ाम हो जाता है, लेकिन उनके एग्ज़ाम का नाम अगर हम बात करें जनवरी वालों के लिए, वो है उनके एग्ज़ाम का नाम दिसंबर 2022 के नाम से जो टाइम टेबल आएगा वो आपके लिए होगा। ये वाला आपका जुलाई 2021 में जिन लोगों ने एडमिशन लिया है, प्रमोटिव फॉर्म भरा है, उनका ये एग्ज़ाम है। और ये आपका रिवाइज टाइम टेबल आ चुका है। अभी भी आपका जो है टेंटेटिव ही है, आपका फाइनल नहीं है, अभी भी इसमें बदलाव किए जा सकते हैं। इनकेस आगे अगर कोई चीज़ें होती है तो उसमें भी बदलाव किया जा सकता है, तो वो आप ज़रूर ध्यान रखें, अपडेट चेक करते रहें। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है vmou kota daily updates, और लगभग चालीस हज़ार के समथिंग स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, आप जुड़ सकते हैं, लिंक गिवन है। साथ ही साथ ग्रुप भी बना हुआ है, सबसे बड़ा छात्रों का ग्रुप है जहाँ पर आप डिस्कस कर सकते हैं, एक दूसरे छात्रों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं।
तो वो भी आप जुड़ करके वहाँ पर आपको हर एक अपडेट जितनी भी आती रहती है सबसे पहले वहाँ पर मिल जाती है। और हमारा यही उद्देश्य रहता है कि काफ़ी ऐसे कैंडिडेट है जो ऑफिशियल वेबसाइट जो है वीएमयू कोटा की V M U dot academic dot in वहाँ पर विजिट नहीं करते हैं और काफ़ी इन्फॉर्मेशन से नहीं देख पाते हैं, तो वो ही स्प्रेड करना, क्योंकि सोशल मीडिया पर तो आजकल सभी लोग हैं तो कहीं ना कहीं शेयर होकर उन लोगों तक वो चीज़ें पहुँच जाती है, तो आप भी जुड़ सकते हैं इससे। और तो यहाँ पर अगर हम बात करें पैटर्न, तो पैटर्न आपका वही है, क्योंकि आपके अभी भी एग्ज़ाम जो है वो कितने घंटे की है, डेढ़ घंटे की। पहले तीन घंटे की हुआ करती थी, तो अभी भी आपका जो है आपको कितने सेक्शन करने हैं, वो सेक्शन है आपके सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन सी अगर मिल जाता तो आपका तीन घंटे का ये पेपर हो जाता। मतलब आपका एक तो जो लगभग तीस शब्दों का अगर हम बात करें, जो वन लाइनर या फिर आपके सेक्शन ए जो होता है शॉर्ट वाला, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसके अलावा बी जो आपका है वो अगर हिंदी में बात करें लघुत्तरात्मक है, और सॉरी ये ए वा, ए वाला आपका वेरी शॉर्ट आंसर टाइप है और ये आपका शॉर्ट आंसर टाइप है सेक्शन बी जो रहता है। तो अभी तक डेढ़ घंटे का ही आपका Exam Pattern रहा है। तो आप पिछले पेपर्स देख सकते हैं जो अभी दिसंबर 2021 में हुए हैं, और इससे पहले जो हुआ था वो भी इसी पैटर्न पर था। साथ ही साथ हमारी कोशिश की जाएगी कुछ एक अगर जितनी अवेलेबल होंगी उनके लिए आपकी जो स्टडी मटेरियल है वो प्रोवाइड किया जा सके। साथ में आप पुराने पेपर्स ज़रूर डाउनलोड कर लेना, वीएमयू के ऑफिशियल वेबसाइट पर है। कुछ लोगों को अभी डाउट है कि हमारे पास नए वाले पेपर्स नहीं है, लेकिन आप एक और चीज़ ध्यान रखें, जितने क्वेश्चन आपके पुराने वाले पेपर्स में से रिपीट हो रहे हैं ना, वो इन नए वाले में से नहीं हो रहे हैं। तो एक बार आप जो पुराने पेपर्स हैं उनको अच्छे से स्टडी ज़रूर कर लीजिएगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी आपका जो भी कोर्स है। तो ये तो आपका Exam Pattern रहा है। और आपको जो असाइनमेंट है वो जमा करवाने हैं नहीं करवाने हैं, इसको लेकर के नोटिस आ चुका है। तो आपका जो पैटर्न है कि आप एग्जाम में जो मार्क्स लाएंगे उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स दिए जाएंगे किसमें, असाइनमेंट के। तो ये जो जुलाई 2021 में जिन्होंने एडमिशन लिया है उनके एडमिशन एडमिशन के बाद वो वेट करते रहे हुए कि असाइनमेंट हम कब जमा करवाएं ऑनलाइन, कब पोर्टल ओपन होगा, तो नहीं हुआ। और आपको जमा भी नहीं करवाने हैं, सीधा आपको एग्जाम देना है, उसी बेसिस पर आपको मिल जाएंगे। लेकिन ध्यान दीजिएगा ये वाली जो स्कीम है वो जनवरी 2022 वालों के लिए नहीं है अभी तक, क्योंकि उसमें साफ साफ लिखा है जून 2022। तो एक बार आप नोटिस भी चेक कर लीजिएगा। तो इनके लिए बिल्कुल अपडेट आएगी और ऑनलाइन असाइनमेंट जमा करवाने की अभी तक नहीं आई है। लेकिन अभी तक की जो बात करें तो जुलाई 2021 वाले जो है बिल्कुल फ्री है इस चीज़ को लेकर के, और नोटिस ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और बाकी पुराने हैं उनको भी अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग मार्क्स मिल चुके हैं। इसको लेकर के मैंने एक अलग से वीडियो सेपरेट बना रखा है, वो अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। मान लो आपके जो है कोई थ्योरी पेपर है, अस्सी नंबर का है, ठीक है, और बीस नंबर का आपका असाइनमेंट है। अगर कम से कम मार्क्स भी अगर देख के चले, अगर आपके उनतीस या तीस नंबर भी आते हैं तो आपको असाइनमेंट पे नंबर मिलेंगे ग्यारह के समथिंग, ठीक है। तो ये आपका पैटर्न रहता है। अगर ज़्यादा मार्क्स में तो आपको पता ही है कि लगभग पूरे में से पूरे आने के पूरे चांस है, लेकिन अगर कम से कम नंबर भी आते हैं तो भी आपको इतने नंबर मिल जाते हैं, लेकिन एक परसेंट का तो लगभग आपको फ़र्क पड़ ही जाएगा। और इसके अलावा भी एक आपको ऑप्शन मिला हुआ है, अगर आप असाइनमेंट के मार्क्स से संतुष्ट नहीं है तो आप पर सब्जेक्ट के जो है या फिर पर पेपर जो आपका है उन पर आप क्या करेंगे कि असाइनमेंट बनाकर जमा करवाएंगे और दो सौ रुपये फ़ी भी देंगे। फिर उसके बाद आपका फिर वो चेक करके अलग से आपके असाइनमेंट के मार्क्स जोड़ देंगे, अगर रिटर्न एग्जाम से अगर आप संतुष्ट नहीं है तो। तो ये तो रही। और साथ में ये नया टाइम टेबल देख लीजिएगा। और एडमिट कार्ड अभी आपके नहीं आए हैं। अभी अगर हम बात करें कि अभी तो इसमें दिया हुआ है कि तीस नवंबर से शुरू होते हैं। अगर तीस नवंबर से शुरू हो रहे हैं एग्ज़ाम तो लगभग छः से सात दिन पहले आपके जो है एडमिट कार्ड आ जाते हैं। तो अभी आप एडमिट कार्ड का वेट ना करें, अपनी तैयारी में लगे रहिए। पुराने पेपर ज़रूर देख लीजिएगा एक बार। और बाकी अगर आपने किसी के पास बुक्स नहीं पहुंची है तो आप जो है क्या करेंगे, वीएमयू की जो एस एल एम वाली जो लिंक है ऑनलाइन ही, वहाँ पर अपनी बुक बुक्स जो है डाउनलोड कर सकते हैं। पर्टिकुलर बुक का लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर सर्च करके भी हमारे द्वारा भी एक गाइडलाइन बनाई गई है किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो वो भी आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। लिंक आपको सारे हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जाएंगे। साथ ही साथ जो टेलीग्राम पर भी अपडेट ले सकते हैं। साथ में कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर भी एक दूसरे से जो है डिस्कस कर सकते हैं, या फिर एडमिन से भी पूछ सकते हैं। तो ये चीज़ें रही हैं। इसके अलावा भी कोई डाउट हो तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी होम पेज पर काफ़ी सारी नई अपडेट है, उनको आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो होम पेज पर काफ़ी सारी नई अपडेट आई हुई है, इनको आप ज़रूर चेक कर लेना। और निःशुल्क शिक्षा को लेकर के मैंने भी डिटेल में समझाया है, वो वीडियो ज़रूर देख सकते हैं आप। टाइम टेबल आपका आ चुका है। साथ ही साथ जिनके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ये रहता है, यहाँ पर क्लिक करके अपने जो प्रैक्टिकल कैंप है, कॉन्टैक्ट कैंप है, उनकी आप जानकारी ज़रूर देख लीजिएगा। और ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण विंडो यहाँ पर है। बाकी रिवैल्यूएशन के लिए अगर हम बात करें, जिन्होंने भी रिवेल के लिए फॉर्म फिल किया है वो अलग से रिजल्ट नहीं आता है, उसका लिस्ट आती है, तो वो आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अब तक ये वाले नए रिजल्ट की आना शुरू नहीं हुई है, पुराने आपके आ रहे हैं, तो वो आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा। I hope video आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.